Hi welcome to code friend you welcome to studio अगर आपके पास एक एरर है column count doesn't match value count at row one इसका मतलब यहाँ पर यह है कि आप जो इंसर्ट इंसर्ट क्वेरी आप जो एग्जीक्यूट कर रहे हो इंसर्ट माइसिकल क्वेरी आपने जो एग्जीक्यूट की है, उसमें जो काउंट है मतलब जो जो नंबर ऑफ़ आर्ग्यूमेंट्स आप उसमें पास कर रहे हो, वो नहीं मैच कर कर रहे, जो माइसिक्वल टेबल के अंदर आपके पास नंबर ऑफ़ कॉलम्स हैं उनसे। थोड़ा सिंप्लीफाई वे में बताता हूँ, क्या करना है, कैसे रिजॉल्व करना है। सबसे पहले अगर आपके पास यहाँ पे एरर है तो आपको ये एरर है ना कहाँ पर है वो ढूंढनी है। ये मेरे को बता रहा है कि जो एरर है वो एड कस्टमर में एड कस्टमर यहाँ पे आपका क्लास नेम है, उसके लाइन नंबर 124 पे आप जो माइसिकल क्वेरी को एग्जीक्यूट कर रहे हो उसमें इशू है। तो लाइन नंबर 124 आप अगर यहाँ पे देखोगे ये है, ठीक है, और यहाँ पे मैं जो माइसिकल क्वेरी एग्जीक्यूट कर रहा हूँ वो यहाँ पे एस के नाम से और ये एस क्वेरी मेरी यहाँ पर लिखी हुई है। अब इसका मतलब यहाँ पर ये है, आपको सबसे पहले तो डी में जाना है। डेटाबेस में जाने के बाद अगर यहाँ पर मैं आपको दिखाऊँ, एक सेकेंड मेरे को यहाँ पे डिस्क्राइब पैसेंजर, ये आपको यहाँ पे जो भी टेबल नेम है आपका, ठीक है, जैसे आप यहाँ पे देखो ये आपका यहाँ पे टेबल नेम है, पैसेंजर के नाम से मेरा यहाँ पे टेबल नेम है, तो आपको यहाँ पे डिस्क्राइब टेबल नेम करना है, ठीक है, और यहाँ पर सबसे पहले मेरे को यहाँ पे यूज़ कमांड को रन करना पड़ेगा। तो ये यूज़ कमांड में यहाँ पे रन कर लेता हूँ क्योंकि इसने मेरे को बोला था नो डेटाबेस सेलेक्टेड। सबसे पहले यूज़ कमांड को रन करना है, उसके बाद अगर आप यहाँ पे इसको डिस्क्राइब करोगे तो आपको यहाँ पे नंबर ऑफ कॉलम्स को काउंट करना है, ठीक है, कि आपकी टेबल में कितने कॉलम्स हैं। जैसे मेरे मेरे पास यहाँ पे one two three four five six seven columns हैं। आपको यहाँ पे वापस जाना है और आपको यहाँ पे नंबर ऑफ आर्ग्यूमेंट्स यहाँ पे काउंट करने हैं, जैसे one two three four five six and seven. तो ये जो आप आपके पास यहाँ पे नंबर ऑफ आर्ग्यूमेंट्स हैं, ये जो आप यहाँ पे इंसर्ट क्वेरी के अंदर यहाँ पे पास कर रहे हो, ये सेम होने चाहिए। इसका सिंपल सा मतलब यहाँ पर ये है कॉलम काउंट, जो आपकी यहाँ पे कॉलम का काउंट है, जो यहाँ पे मेरे मेरे इस केस में सेवन है, doesn't match value count at row one. तो जो ये कॉलम का काउंट है और जो यहाँ पे आप जो यहाँ पे पास कर रहे हो वो मैच नहीं हो रहा, ठीक है। आप बोलोगे ब्रो यहाँ पे इस केस में तो मैच हो रहा है, मैं उस पर भी आता हूँ, ठीक है। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे इसको डिबग करना मैं आपको यहाँ पे सिखा रहा हूँ। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे ये चेक करना है कि ये जो यहाँ पे नंबर ऑफ कॉलम्स हैं और जो आप यहाँ पे नंबर ऑफ आर्ग्यूमेंट्स के अंदर पास कर रहे हो वो सेम होने चाहिए, ठीक है। अगर वो डिफरेंट है तो एरर आएगा, सेम होने चाहिए। दूसरी चीज़, अब ये यहाँ पे मेरे को मे, मेरे यहाँ पर सेम है, ये फिर भी मेरे को यहाँ पे बोल रहा है, तो यहाँ पर है ना एक इशू है, ये मैंने जानबूझ के यहाँ पे किया था आपको एक्सप्लेन करने के लिए, क्योंकि जल्दी जल्दी में ये चीज़ पता नहीं लगती आपको। आप अगर यहाँ पे देखो तो है ना यहाँ पर एक कॉमा मिसिंग है, ये यहाँ पर एक स्ट्रिंग है और ये इन दोनों को एक वैल्यू ट्रीट कर रहा है, इन दोनों कॉलम्स को ये एक वैल्यू ट्रीट कर रहा है। तो एक्चुअल में यहाँ पर सात नहीं है, यहाँ पर छः वैल्यूज पास कर रहा हूँ मैं, इस वजह से एरर है। तो यहाँ पर आपको बहुत ध्यान रखना है, यहाँ पर आपको कॉमा लगाना है, क्योंकि कॉमा सेपरेटेड यहाँ पे वैल्यूज़ होनी चाहिए। अगर कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज़ होंगी तो ही चलेगा, वरना नहीं चलेगा, ठीक है। तो अगर आपको मैं यहाँ पे इस केस में चला के दिखाऊंगा तो बिल्कुल मस्त चलेगा, ठीक है। तो आई होप ये क्लियर हुआ होगा। एंड अगर आपको मैं यहाँ पे चला के दिखाऊँ तो आप यहाँ पे देखो इस बार मेरे पास यहाँ पे कोई भी एरर नहीं है। तो अगर आप यहाँ पे कॉमा को मिस करते हो, मैंने यहाँ से एक कॉमा हटा हटा दिया और मैं यहाँ पे चला के दिखाता हूँ आपको, तो आप यहाँ पे देखोगे मेरे पास यहाँ पे बैक एंड में बिल्कुल डिट्टो एरर आएगी कि column count doesn't match value count at row one. तो आई होप इसको डिबग कैसे करना है आपको पता लग गया होगा। एंड अगर आपका ये एरर रिजॉल्व हुआ है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। एरर रिजॉल्व नहीं हुआ तो कमेंट करना, ठीक है। मैं पूरी कोशिश करूँगा इसको रिजॉल्व कराने की। तो thank you so much watching this video, have a good day.